नमस्कार, Food Cravings Unlimited में आपका स्वागत है। तो आज की हमारी रेसिपी है Sabudana Vada. Sabudana Vada हम ये व्रत के लिए यूज़ करते हैं, fasting recipe है। तो अब हम देखेंगे इसको कैसे बनाना है। तो इसके लिए मैंने एक कटोरी साबूदाना लिया था, उसको रात को मैंने भिगो के रखा था और मॉर्निंग में एकदम ही खिला खिला हो गया है अच्छे से। एक बाउल साबूदाना यहाँ पे लिया है मैंने। उसके लिए हमने लिया है दो Boiled Potatoes. Potatoes ज़्यादा नहीं लिया लेना है, नहीं तो वो वड़ा जो है ऑयली हो जाता है ज़्यादा। यहाँ पे मैंने लिया है एक बाउल मूंगफली के दाने, उसको रोस्ट कर लिया है। लाल मिर्च, हरी मिर्च, हरा धनिया और कड़ी पत्ता, नमक। अब हम एक मिक्सी में मूंगफली के दाने को पीस लेंगे। ज़्यादा बारीक नहीं पीसना है, हमें इसे दरदरा पीसना है, उससे क्रंचीनेस बढ़ता है। मैंने यहाँ पे दरदरा पीस लिया है। अब इसमें ऐड करेंगे, मैं यहाँ पे मूंगफली का पाउडर इसमें ऐड करूँगी। फिर हम इसमें ऐड करेंगे लाल मिर्च का पाउडर। यहाँ पे मैंने एक छोटा टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर ऐड किया है। फिर हम इसमें डालेंगे कड़ी पत्ता, हरी मिर्च बारीक की हुई तीन से चार ली थी मैंने, और हरा धनिया। और लास्ट में डालेंगे पोटैटोज़। और अब हम इसको नमक डाल के एक टीस्पून नमक यहाँ पे यूज़ किया है। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखो अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसके छोटे-छोटे, छोटे-छोटे साइज़ के बॉल बना लेंगे। एक हाथ में लेके इसको छोटा सा ऐसा दबा दबा के छोटा गोल साइज़ का बॉल बना लेना है। फिर इसको दो हाथों से ऐसे बीच में दबाना है। इससे क्या होगा, वो जो वड़ा है वो साइड में पतला होगा और बीच में मोटा होगा। ये देखो साइड से पतला और बीच में ऐसे मोटा लग रहा है अच्छे से। इस तरह से हम सभी टिक्की और वड़े बना लेंगे।
यहाँ पे मैंने पूरे वड़े तैयार कर लिए हैं। अब उसके तलेंगे। तलने के लिए एक बड़े कढ़ाई मैंने मैंने तेल लिया है। उसको मीडियम हीट पे मीडियम हीट पे अब हम वड़े डालेंगे इसमें वन बाय वन। इसको तलने के लिए दो से तीन मिनट लगते हैं। मीडियम टू लो हीट पे पकाना है, ज़्यादा गर्म नहीं करना है, नहीं तो वो बाहर से जल जाएंगे और अंदर से पकेंगे नहीं। सो स्लो कुकिंग पे पकाना है थोड़ा, मीडियम टू लो हीट पे। और जब इसका कलर गोल्डन हो जाए, सुनहरा कलर हो जाए, तो हम इसको निकाल लेंगे। ये देखो अच्छे से कलर आ गए इसको सुनहरा। अब हम इसको बाहर निकाल लेंगे। ये वड़े हमारे सर्व करने के लिए तैयार हैं। यहाँ पे मैं ऐसे पूरा वड़ा तैयार किया है। अब हम इसको सर्व करेंगे। ये देखो बाहर से एकदम क्रंची और अंदर से एकदम सॉफ्ट है। हमारा यहाँ पे क्रंची और साबु सॉफ्ट Sabudana Vada तैयार है। यहाँ पे मैंने इसको Peanuts Chutney के साथ, मूंगफली की चटनी के साथ सर्व किया है और हरी मिर्च भी तली है। सो, आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद है तो please like, share and subscribe to my channel. Thank you.